Sync का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sync जो है वो Synchronise को ही शॉर्ट में कहा जाता है, यानी कि Synchronise या Sync का मतलब होता है कि किन्हीं भी दो चीज़ों को एक साथ कर देना या कोई संक्रमण या समन्वय स्थापित करना, या मान लीजिए आपके पास दो डिवाइस हैं, एक आपका लैपटॉप है, एक आपका मोबाइल है, तो Sync करने का मतलब कि जो आपके मोबाइल में डेटा है वो आपके लैपटॉप के साथ अपडेट हो जाए और जो आपके लैपटॉप में डेटा है वो आपके मोबाइल के साथ अपडेट हो जाए, तो उसको Sync करना कहते हैं। या फिर इसको आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए आप दो अलग-अलग सिस्टम पर काम करते हैं और आपका सिस्टम जो है वो क्लाउड के थ्रू या इंटरनेट के थ्रू कनेक्टेड है, तो एक सिस्टम पे आपने जो काम किया वो ऑटोमेटिकली आपके दूसरे सिस्टम पर चला जाता है, तो उसको भी Sync करना कहते हैं या Synchronise करना कहते हैं। या फिर कई बार ऐसा होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से जो भी काम करते हैं वो सारा डेटा जो है किसी सर्वर पर भेजना चाहते हैं या सर्वर से लेना चाहते हैं, तो उसको भी Sync करना कहा जा सकता है। तो इसी को यानी कि किन्हीं दो डिवाइसेस के बीच में आपस में जो कम्युनिकेट होकर जो डेटा है वो कॉमन हो जाता है, तो उसी को Sync या Synchronise करना कहते हैं। जैसे कि आप ये कहना चाहें कि मुझे अपने फ़ोन को अपने कंप्यूटर के साथ Sync करने की आवश्यकता है, तो आप कहेंगे I need to sync my phone with my computer. I need to sync my phone with my computer. या अगर आप ये कहना चाहें कि वे उपकरण एक दूसरे के साथ समन्वित नहीं हैं, तो आप कहेंगे these devices are not in sync with each other. These devices are not in sync with each other.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।